अब अब अच्छो हमारा तीसरा जो कॉला में शोबा ठीक है डिपार्टमेंट ब्रांचेस ऑफी जोग्राफी के जोग्राफी के एक इस शोबे में कौन से सबब को रखा गया है तो हम सबसे पर देगे कि समग में पर एक जमीन पुरूबी बुदूर्थ जो आम जोग्राफी जो हमारी जिन्दगी से मिला जुरा है हमारी रोज मरा जिन्दगी में उसका इस्तेमाल आता है हम उससे भी जुड़े हुए है ऐसे टॉपिक्स को उन्हें आम जोग्राफिया में से लेबस में रखा गया है उसके बास सब्सक्राइब बर दो आईए पलती हुदूत इसे भ डी जुड़े का हम एग्राफिया में रखक्ता गया है। यह गारिवल है खोड़े हुद इस ऑखतीर कोम एग्री वी Luckấp्त बड़े है। किया है आपको उट यह अपको यह उड़े ब्लैकोड पर लिग्कार मांद दे दूँ ठीक है डहा करम YOU किसान जो एक फार्माट जो आह लो खेती किस तरा करता है किस तरा हो साल वह पर उसका मादा खेती पर चलता है, क्या किन से महीने में कब क्या करता है, ये एक मुतालend Nerd मैं आपको दे दू, औरली दे दू, जबानी दे दू, या फिर आपको वोड पर लिख कर दे दू, या आप खेती के बारे में मानुमात किसी किसाँ में या पढ़ता ने, ये एक चीज़ मुई मुदालिक, लैकिन जब हम खेती वाड़ी मे जा खुशी फिल्ड विजिट करेंगे, वहाँ पर जाएगे और खेत में हम किसान से मुलाकात करेंगे उसे बातचीत करेंगे, उसे खेती में उने वाली फसले, कौन से महीने में कौन सी फसल होती है, कितिनी होती है, उसके लिए वो कितिनी महनते करता है, यह सारी मानुमाद, खेती में चलेंगे फिरेंगे, वागी मिट्टी के बारे में जा देंगे, वहाँ पर जो पानी के जो लेकर government की क्या जो है तो मदद है यह सारी चीज़ें हम खेती में जाकर किसी किसान से मालूमात हसल करेंगे This is called field visit इसे कहते है field visit practical knowledge हम यह practical knowledge हसल कर रहे हैं पढ़कर नहीं कर रहे हैं black book पर लिखकर यह उससे पढ़कर नहीं कर रहे हैं इसी किताब में किसी paragraph को पढ़कर नहीं हसल कर लें बलके हम पुद जाकर किसी चीज़ का मुदालग करते हैं जिसे कहते है field visit practical geography हम जो प्रैक्टिकल करते हैं उससे कहते है अमिली geography अब यहां पर आप लेखेंगे रहता नमबर 3 लिए globe यह globe आपके सामने रखा हुआ है globe मतलब दुनिया का नक्षा ठीक जिस तरह दुनिया अल्दा ने बनाई है साइन नाम ने यह globe एजाद किया है बनाया है ठीक इसी तरीके से हमारी जो जमीन है अर्थ है यह इस तरह बनी है तो यह globe अब globe का मुतलब करना be practical उसके वाद नक्षे का मौगना नक्षे के बारे में जोगरफ़ कहते हैं कि नक्षे का जब कोई बच्चा या कोई teacher मुतलब करता है उस पर और फिक्र करता है तो नक्षा जो है मानो उससे बाते करने लगता है जब हम geograffy में किसी नक्षे को देखेंगे सब उस भारत को उसके नक्षा देखेंगे उसमें अंदर boundaries को देखेंगे उसके अंदर सरहतों को देखेंगे इस अलग-अलग रियासतों को देखेंगे रियासतों में अजरा को दिलों को देखेंगे हम उसका मुतलब करते तो नक्षे का मौनाओ इलाकाई सेर, इलाकाई सेर मतलब सेर तफरी पिक्निक नहीं, not a picnic, not a tourist, बल्भी इलाकाई सेर किसी इलाके में जाकर वहां की मालुमात हासिल करना, किसी खेट पर जाके, किसी कार खाने या फेक्टरी में जाकर मालुमात हासिल करना, questa is called ilaka is there feeling visible अब तबबाई गवर्णाफिक तबबाई प्रेक्टेर जिसे अंगरेडिया में कहते है इस दुनिया में जर हम अपनी आपохों से देखते हैं नजारे तो हमें ये समझाता है कि कुछ चीज़े इनसान ने बनाइ है और कुछ चीजे अल्ला तबारगों ताला ने अपनी खुद्रस से पैदर की उसको पैदा करना या बनाने की ताकत हम इंसानों में बेखुल भी नहीं मसाल के तौर पर बरफीले बड़े बड़े पहाड पहाडी इलाके समुंदरी साहिवी किनारा बड़े बड़े समुंदर इसे आप जगराफिया जमान में बहरे आजब कहते बहुत सारी चीजे रेगिस्तान है बड़े बड़े यह अल्ला ताला ने अपनी खुद्रस से पैदर की है बड़ी बड़ी पहती हुई नदिया इन नदियों को हम बहा सकते बिल्कुल नहीं इसे अल्ला ताला अपनी खुद्रस से चला रहे तो यह सारी चीजे जो अल्ला ताला ने अपनी खुद्रत के जरीए पैदर की है उसे तबाई जोगराफिया में रखा गया तबाई जोगराफिया ठीक है फिजिकल जोगराफिया अब इसमें लेखिए निया दर्जे हराद को तबही जोग्राफ की है, टेंपरेचर जी से हम अजरेजी में कहते हैं, क्या इस टेंपरेचर को चलाना, इसको बदलने का इख्तियार या इसको बदलने की तरकीद हम इनसानों के हाथ में? बिल्कुल नहीं है, बारिज का बरसान इनसानों के अख्तियार में नहीं है, गर्गी का बढ़ जाना, टेंपरेचर का बढ़ जाना, हमारे अख्तियार में नहीं है, हमारी मर्जी पर नहीं है, टेंपरेचर का कम हो जाना, हमारी मर्जी हमारे अख्तियार में नहीं है, यह अल्द आल्द चला रहा है, तो यह दर् अलना ने जो आई जमीन पर 29% زमीन बनाई है और 71% जो बड़े-बड़े समुदरों की शकल में बहरे आजमों की शकल में तो यह समुदर को बनानेवाले हम हैंних वहих कि इंसान ने बनाया किसी साइंसता ने बनाया, बिल्कुल नहीं, अल्दा ताला ने अपनी उद्रस से इतने बड़े-बड़े समुदर और बहरे आजम पैदा किये, तो ये बहरे आजमों की एमियत भी तबही जोग्राफिया में रखा गया है, चट्टाने और चट्टानों की किसमे, कि इतनी पफ़दर कहते हैं हम तर दवान में, रोक्स कहते हैं करेजी उसकी अलगाला पिस्में हैं, तो उसे भी जोग्राफिया के तबही हिस्से पे रखा गया है ब्राइश पे रखा गया है तबही जोग्राफिया कि आते ह हैं इस लेस्न नमर 8 और 9 और 10 है, जिसको इंसानी जोग उसका सहारा लेकर हमने अपनी इस्तेमाली की चीज़े बनाई तो इंसानी जोग्राफिया में रख रही है उसके बाद तवानाई के वसायल अब तवानाई के वसायल यह फैन उपर क्लासरूंट में चल रहा है आपका मुबाइल फोन है जिसे विडियो शुटिंग होकर आपक प्रोणिक्स की सारी चीज़े चल रही है यह हम इंसानों ने बनाई तो उसे इंसानी जोग्राफिया में रख गया है सबसे आखरी सबग है सबग नंबर दस इंसानी पेशे के कारोगार बिस्निक्स तिजारत या तो हम जो है हमारे वालिद हो हमारे वाल्दा हो हमारे वालि नैंड दो तरह दो जगह से पैसा कमाते है एक कोई नँन कोई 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 करोबार करके बिजिनी निस करे दूसरा जॉब करके मुजम चैसी पेशेder ये इंसानी पेशों को भी इंसानी जोग्राफिया में रखा गया है तो काइंट सॉपती जोग्राफिय, ब्रांचे सॉपती जोग्राफिय, चार, पोर है एक है आम जोग्राफिया, जर्मल जोग्राफिया, दूसरा है अंगली जोग्राफिया, प्रैक्टिकल जोग्राफिया, तीसरा है तबई जोग्राफिया, फिजिकल जोग्राफिया, और चौर्था है इंसानी जोग्राफिया, हुमेन जोग्राफिया तो ये चारो ब्रांचे चारो शाका के बारे में आपको समझाया शुक्री